जय श्री कृष्णा फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे जब कोई महिला प्रेग्नेंट होती है, चाहे वह एक दिन की प्रेग्नेंट क्यों ना हो, जब उसके गर्भ में बच्चा चिपकता है, चाहे पहला ही दिन हुआ हो, तो महिला की बॉडी में बहुत से चेंजेस आते हैं, बहुत से बदलाव आते हैं। कुछ ही महिलाओं महिलाएं होंगी जिन्हें प्रेगनेंसी के लक्षण दिखाई नहीं देते और वह प्रेग्नेंट होती हैं, लेकिन आमतौर पर बहुत सी महिलाओं को प्रेगनेंसी के लक्षण दिखाई देते हैं, जिससे प्रेगनेंसी का अंदाज़ा लगाया जा सकता है। आज हम इस वीडियो में उन्हीं खास लक्षणों की बात करेंगे जो 100% ये आप प्रेग्नेंट हैं, आपके गर्भ में बच्चा चिपक चुका है, ये बताते हैं। हम इस वीडियो में ये भी बात करेंगे कि आपको प्रेगनेंसी के लक्षण कब दिखाई देंगे और कौन-कौन से लक्षण सबसे पहले दिखाई देते हैं। आइए जानते हैं डिटेल में, लेकिन उससे पहले अगर आप चैनल पर पहली बार हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके पास बनी बेल आइकन को भी प्रेस कर दें और वीडियो अगर आपको दिल से पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर भी ज़रूर कर दें। और आप कैसे हैं ये मुझे कमेंट में लिखकर जय श्री कृष्णा लिखकर ज़रूर बताएँ। चलिए अब आपका ज़्यादा टाइम ना वेस्ट करते हुए हम वीडियो स्टार्ट कर लेते हैं। देखिए, जब गर्भ में बच्चा चिपकता है, जब महिला के पीरियड मिस होते हैं, तो ये 100% ये इशारा करता है कि आप प्रेग्नेंट हो चुकी हैं। लेकिन पीरियड मिस कई बार किसी और रीज़न से भी डिले हो जाते हैं, जिसे महिलाएं अंदाज़ा नहीं लगा पाती हैं कि हमारे पीरियड मिस हो गए हैं और हम प्रेग्नेंट हैं, या फिर पीरियड मिस होने से पहले आप प्रेगनेंसी कंफर्म करना चाहती हैं, तो ऐसे बहुत से सिम्टम होते हैं। लेकिन आज इस वीडियो में मैंने कहा मैं सटीक लक्षण की बात करूँगी। तो सबसे पहला लक्षण, आपको पेट में क्या होता है, गैस बन जाती है, पेट फूला फूला सा भरा भरा सा लगने लगता है, जैसी शिकायतें आपको दिखने लगती हैं, पेट में भारीपन, कब्ज की शिकायत, या फिर लूज मोशन, बार बार पॉटी आना, या फिर गैस पास करना, बार बार फॉट करना, ये सब प्रेगनेंसी की तरफ इशारा करते हैं। प्रेगनेंसी के खास लक्षण होते हैं, क्योंकि जब कोई महिला प्रेग्नेंट होती है तो उसकी बॉडी में प्रोजेस्टेरोन हार्मोन इंक्रीज हो जाता है और ये प्रोजेस्टेरोन हार्मोन आपके खाए हुए खाने को डाइजेस्ट नहीं कर पाता है, रुकावट पैदा करता है, जिससे डाइजेशन का प्रोसेस स्लो, स्लो डाउन हो जाता है। और जब इसका लेवल हाई हो जाता है प्रोजेस्टेरोन हार्मोन का, तो महिलाओं को उल्टी आने जैसा, मन खराब होना और खाने की कुछ चीज़ों से नफरत हो जाती है, कई बार कुछ भी खाने का मन नहीं करता है, कभी-कभी खाने की कुछ चीज़ों की क्रेविंग होती है। तो ऐसे लक्षण अगर आपको दिख रहे हैं कुछ दिनों से, तो 100% आप समझ जाएँ कि आप प्रेग्नेंट हो चुकी हैं। नेक्स्ट है, जब आप एक दिन की प्रेग्नेंट होती हैं, जब सेल एग को फर्टिलाइज कर देता है, अगर आपने आपने ओवुलेशन के टाइम रिलेशन मेंटेन किए हैं, तो अगर आप सब कुछ अगर आपका हेल्दी है अंदर, तो 15 मिनट के अंदर ही फर्टिलाइजेशन हो जाएगा। और ज़्यादा से ज़्यादा फर्टिलाइजेशन होने में 15 मिनट से लेकर 3 दिन का समय लगता है, इससे ज़्यादा नहीं। और फिर ये फर्टिलाइज एग यूट्रस में जाकर जब चिपकता है, जिसमें कम से कम 7 से 8 दिन का समय लगता है, इसलिए ओवुलेशन के 7 से 8 दिन के बाद ही प्रेग्नेंट होने के लक्षण दिखाई देते हैं। कुछ लोग बोलते हैं रिलेशन के तुरंत बाद प्रेगनेंसी के सिम्टम दिखाई देते हैं, लेकिन ये पॉसिबल नहीं है, बिल्कुल भी पॉसिबल नहीं है। ओवुलेशन के 7 से 8 दिन बाद ही आपको ये सिम्टम दिखाई देते हैं। और जब ये फर्टिलाइज एग यूट्रस की लाइनिंग में जाकर चिपकता है, वो प्रेग्नेंट होने का वो पहला दिन होता है। उसी पहले दिन जब गर्भ में बच्चा चिपकता है तो पेट में चुभन, पेट में हल्का दर्द, झनझनाहट, सुई की चुभन की तरह दर्द फील होता है। बच्चा यूट्रस में चिपकता है और यूट्रस कहाँ होता है? नाभि से सीधा नीचे वाले भाग में। इसलिए जब बच्चा चिपकता है तो नाभि से सीधा नीचे वाले भाग में दर्द होता है। ये दर्द लेफ्ट साइड भी हो सकता है, राइट साइड भी हो सकता है, या फिर मिडल में नाभि से सीधा नीचे दर्द आपको फील होता है। और कई बार इस दर्द के साथ आपको हल्की ब्लीडिंग भी होती है, जो हल्के गुलाबी या फिर डार्क ब्राउन कलर की होती है, जिसमें आपको सिर्फ दाग सा देखने को मिलता है। ये ब्लीडिंग एक दो दिन या फिर एक दो घंटे के लिए होती है, इससे ज़्यादा नहीं होती है। लेकिन ये दर्द और ब्लीडिंग सब महिलाओं को नहीं होती है। कई बार अगर आप प्रेग्नेंट हैं तो सब लक्षण आपको फील कई बार अगर आप प्रेग्नेंट हैं तो सब लक्षण आपको फील हों ऐसा ज़रूरी नहीं है। हर महिला में प्रेग्नेंट होने के सब लक्षण नज़र नहीं आते हैं। तीन से चार लक्षण किसी एक प्रेग्नेंट महिला में होते हैं सिर्फ। अगला लक्षण है जब गर्भ में बच्चा चिपकता है तो वहाँ पर यूट्रस में ब्लड सर्कुलेशन बहुत तेज़ हो जाता है, बहुत फास्ट हो जाता है। बॉडी में भी ब्लड की जो सप्लाई है वो बहुत ज़्यादा इंक्रीज़ हो जाती है। आपका जो हार्ट है वो पहले से ज़्यादा पंप करने लगता है, जिसकी वजह से आपका जो पल्स रेट है वो भी काफ़ी इंक्रीज़ हो जाती है, नाइन्टी से अबव हो जाती है, एटी फाइव से अबव हो जाती है। ये भी प्रेगनेंसी का मेन सिम्टम होता है। और बॉडी में ब्लड सर्कुलेशन इंक्रीज होने के कारण जो आपकी किडनी है वो पहले से ज़्यादा एक्टिव हो जाती है, जिसके कारण बार बार आपको यूरिन आने लगता है। गर्भ में जब बच्चा चिपकता है तो यूरिनरी ब्लैडर में भी प्रेशर पड़ता है, जिसके कारण आपको बार बार यूरिन आने की समस्याएं जो हैं वो हो जाती हैं। और आपको थकावट, कमज़ोरी, शरीर टूटा टूटा सा लगना और घर के छोटे छोटे काम करके ही आप थक थक जाती हैं। कई बार चक्कर आने लगता है, आप फेंट हो जाती हैं, सर आपका घूमने लगता है, तो ये अर्ली प्रेगनेंसी का साइन है। ये साफ संकेत देता है कि आप प्रेग्नेंट हैं, क्योंकि high level of hormone progesterone और lower level of blood sugar जो है, लोअर ब्लड प्रेशर हो जाता है, जिसके कारण महिलाएं ये सब चीज़ें फील करने लगती हैं। तो ये साफ संकेत देता है कि आप प्रेग्नेंट हो चुकी हैं। नेक्स्ट सिम्टम है आपके मूड स्विंग होने लगते हैं। हायर लेवल ऑफ प्रोजेस्ट्रॉन और एस्ट्रोजन हार्मोन और एचसीजी हार्मोन इंक्रीज होने के कारण महिलाओं के मूड स्विंग होने लगते हैं। उन्हें कभी भी घबराहट, बेचैनी और बार बार छोटी छोटी बातों में उनको गुस्सा आने लगता है। छोटी छोटी बातें उन पर जो है उन्हें छोटी छोटी बातों पे उन्हें गुस्सा आने लगता है और कभी उनका मूड अच्छा हो जाता है और कभी फिर से उनका मूड ख़राब हो जाता है। छोटी छोटी बातों पे वो रोने लगती हैं, उन्हें खुद भी नहीं पता होता है कि वो क्यों रो रही हैं और को हेडेक और बैक पेन जैसी प्रॉब्लम उन्हें फेस करनी पड़ती हैं।
को।
बेजल बॉडी टेम्परेचर इंक्रीज़ हो जाता है। बेजल बॉडी टेम्परेचर का मतलब है कि जब आप मॉर्निंग में अपना टेम्परेचर चेक करती हैं तो मॉर्निंग का जो टेम्परेचर होता है वो उसका एक दो जो पॉइंट है वो इंक्रीज़ हो जाता है। स्मेल जो सेंसिटिविटी है वो काफ़ी इंक्रीज़ हो जाती है। कुछ भी कहीं भी पक रहा हो, खाने की स्मेल आपको काफ़ी तेज़ी से आने लगती है। यूरिन की स्मेल आपको काफ़ी आ रही है इस समय और ब्रेस्ट जो है उसमें भी काफ़ी चेंज देखने को मिलते हैं। एस्ट्रोजन और प्रोजेस्ट्रॉन हार्मोन इंक्रीज़ होने के कारण आपका जो ब्रेस्ट का साइज़ है वो इंक्रीज़ हो जाता है। ब्रेस्ट हैवी हैवी लगती है, वहाँ पर टेंडरनेस सेंसेशन और पेन फील होती है।
भारीपन ब्रेस्ट में आपको फील होने लगता है। जो एरियोलस है ब्रेस्ट के जो आसपास का ब्राउनिश कलर का जो एरिया है वो डार्क हो जाता है, उस पर बम्प्स भी दिखाई देने लगते हैं। नेक्स्ट सिम्टम है सर्विकल म्यूकस। ये मिल्की वाइट डिस्चार्ज का आपको सर्विकल म्यूकस आपके प्राइवेट एरिया से निकलने लगता है, जो कि ट्रांसपेरेंट नहीं होता है, इससे स्मेल भी नहीं आती है। ये सर्विकल म्यूकस भी साफ संकेत देता है कि आप प्रेग्नेंट हैं। और मुंह में आपकी जो सैलिवा है वो काफ़ी ज़्यादा इंक्रीज हो जाती है, काफ़ी ज़्यादा तेज़ी से वो प्रोड्यूस होने लगती है। बहुत सी महिलाओं में ये नोटिस किया गया है कि सैलिवा जो जो है वो ज़्यादा बिल्डअप होने लगती है अर्ली प्रेगनेंसी में, तो ये भी प्रेग्नेंट होने का खास लक्षण होता है। तो फ्रेंड्स, इस वीडियो में मैंने बिल्कुल खास लक्षण, बिल्कुल सटीक जो लक्षण होते हैं प्रेग्नेंट होने के, वो मैंने कवर किए हैं। तो फ्रेंड्स, बस इस वीडियो में इतना ही। फिर मैं मिलती हूँ आपको एक और नई वीडियो के साथ। तब तक अपना खास ख्याल रखें। Thank you guys.